आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि एक कृष्ण पिंड, ठीक है, यानी कि ब्लैक बॉडी का ज़ीरो डिग्री सेल्सियस ताप पर विकिरण की दर ई जूल प्रति सेकंड है तो उस कृष्ण पिंड की 273 डिग्री सेल्सियस ताप पर विकिरण की दर क्या होगी, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं स्टीफन के नियम से, ठीक है। स्टीफन का नियम क्या बताता है कि किसी कृष्णिका से, ठीक है, हमने मान लिया कि कोई ये हमारे पास कृष्णिका है, ठीक है, तो किसी कृष्णिका के एकांक पृष्ठ क्षेत्रफल से, ठीक है, किससे, एकांक पृष्ठ क्षेत्रफल से प्रति सेकंड उत्सर्जित होने वाली विकिरण ऊर्जा जो होती है, ठीक है, देखिए यहाँ पर एकांक पृष्ठ क्षेत्रफल से, ठीक है, एक मीटर स्क्वायर मान लिया और प्रति सेकंड यानी कि टी बराबर एक सेकंड पर, ठीक है, इससे उत्सर्जित होने वाली जो हमारी विकिरण ऊर्जा होगी, ठीक है, इससे उत्सर्जित होने वाली जो विकिरण ऊर्जा होगी, हमने मान लिया ई, ठीक है, वो क्या होगी, उसके परम ताप यानी विकिरण के परम ताप की चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होगी, यानी कि ई अनुक्रमानुपाती होगी टी की घात चार के, ठीक है। ये किसके लिए था, कृष्णिका के लिए स्टीफन का नियम था, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं ई वन बटे ई टू बराबर टी वन बटे टी टू, ठीक है, और इसकी घात चार, इसकी भी घात चार। तो पहली अवस्था में हमको कह रहा है कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे, यानी कि जब टी वन बराबर जीरो डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, तो इसको हम लोग केल्विन में बदलते हैं तो दो सौ तिहत्तर इसमें जोड़ना पड़ेगा, ठीक है, तो ये क्या हो गया, केल्विन हो गया, दो सौ तिहत्तर केल्विन। तब उस समय जो हमारा विकिरण ऊर्जा थी या विकिरण ऊर्जा की जो दर थी ई वन बराबर वो क्या था, ई था, ठीक है। तो कह रहा है कि जब 273 डिग्री सेल्सियस होगा, यानी टी टू बराबर दो सौ डिग्री सेल्सियस होगा, ठीक है। तो इसको भी केल्विन में बदलते तो दो सौ तिहत्तर प्लस दो सौ तिहत्तर, ठीक है। तो अब ये हमारा केल्विन में बदल गया, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो सौ तिहत्तर केल्विन, ठीक है। तो इस समय हमसे कह रहा है कि विकिरण ऊर्जा की दर क्या होगी, यानी हमें E2 का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो ऊपर वाली समीकरण में यहाँ पर हम लोग इसको रख देते हैं, ठीक है। तो E1 बराबर क्या है, E है, E2 हमें ज्ञात करना है, ठीक है। T1 कितना है, दो सौ तिहत्तर, तो दो सौ तिहत्तर की घात क्या हो गया, चार हो गया, ठीक है। बटे नीचे क्या हो जाएगा, टी टू, टी टू यानी दो गुणे दो सौ तिहत्तर, ठीक है, ये निकाला ना हमने मान की घात कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो सौ तिहत्तर की घात चार यहाँ पर भी है, ठीक है, और ऊपर भी है, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो E2 बराबर क्या आ जाएगा, E2 बराबर आ जाएगा दो की घात चार गुणे E, दो की घात चार का मतलब क्या हो गया, सोलह हो गया, ठीक है। तो E2 बराबर क्या हो गया, सोलह गुणे E, ठीक है। तो जो नई विकिरण ऊर्जा की दर आ जाएगी वो सोलह गुनी हो जाएगी पहले वाली विकिरण ऊर्जा की दर की, ठीक है। यही हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो हम लोग देखते हैं हमारा विकल्प कौन सा सही होगा, तो हमारा विकल्प ए सही होगा, ठीक है। तो हमसे कहा था ना दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस ताप पर विकिरण की दर क्या होगी, तो सोलह ई के बराबर होगी। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।